Dear Students, चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास 12 के लिए सब्जेक्ट केमेस्ट्री को पढ़ना जैसा कि आपको पता है हम लोग पिछले क्लास में केमेस्ट्री में डी एने की संरचना को पढ़ा था कि आपकर डी एने की संरचना कैसी होती है और उसके अंदर क्या-क्या पाय जाता है ठीक है तो हम लोग ने पढ़ा था कि डी एने के अंदर एडिनीन, शाइटोसीन, गुवेनीन, थाइमीन ये सभी सारे पाय जाता है लेकिन आरेने में यही चार चीज़ें होती है लेकिन एक अंतर होता है आरेने में एडिनीन होता है शाइटोसीन होता है गुवेनीन होता है लेकिन दोस्तों यहाँ पे यूराशिल होता है तो वहाँ पे थाइमीन होता है और थाइमिन के जगा पर यहां पर यूरासिल होता है तो आज हम लोग पढ़ेंगे RNA के बारे में यानि कि टॉपिक बनाएंगे RNA की सनरचना RNA की सनरचना और RNA का पूरा नाम भी हम लोगों ने पढ़ा था कि RNA क्या होता है तो राइबोज नूकलिक एसिर तो चलिए इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं तो RNA में लिखेगा RNA में RNA में एक कड़ी होती है अब दिखाते हैं कि कैसी कड़ी होती है तो फर्स्ट एरो में लिख्या लिखे हम लोग कि RNA में कितनी कड़ी होती है एक कड़ी होती है और DNA में तो कई कड़ियां होती है तो चलिए हम लोग RNA का बात कर ले तो यहाँ पे हम figure draw कर रहे हैं तो figure draw करेंगे कैसे तो दो pain को आपस में बिल्कुल सटा लेंगे तब ही हम लोगों को बिल्कुल fresh diagram बनता है तो यहाँ पे हम लोग यह हुआ और यह हुआ अब देखपा रहे होंगे यह हम लोगों को diagram हुआ इसको अगर colourful बनाने चाहते हैं तो इसको हम लोग colour भी कर सकते हैं और आप देख पा रहे होंगे RNA में कितनी कड़ी होती है सिर्फ और सिर्फ एक कड़ी हलांकि DNA का बात किया जा तो ऐसे ऐसे करवाकार में घूमते रहती है तो ये हम लोगों का RNA की शन रचना है अब इस तरीके से हम लोगों को RNA का स्ट्रक्चर होता है और इसके अंदर अगर बात करें तो क्या होता है तो यहां पे साइटोसीन हमेशा गुवेनिन के साथ जूड़े हुए रहते हैं शाइटोसीन हमेशा गुवेनिन के साथ जूड़े रहते हैं और एडिनिन हमेशा यूरासिल के साथ यानि कि C मतलब साइटोसीन, G मतलब गुवेनिन हमेशा साइटोसीन जो होते हैं वो गुवेनिन के साथ जुड़े होते हैं और एडिनिन होते हैं यूरासिल के साथ जुड़ा हुआ तो इस तरीके से हम लोगों को मिलता है स्ट्रक्चर यही है RNA की संरचना इसमें आपको याद रखना होगा कि इसमें साइटोसिन जो होता है गुवेनिन के साथ और एडिनीन के साथ यहाँ पर यूरासिल और बीच में जो यहाँ पर गैफ होता है सिर्फ सेम चीज डी एने की तरह यहाँ पर हाइड्रोजन बंधन के द्वारा यह वस्म जूड़ हुए रहते हैं यानि स्टाइटोसिन के साथ गूवेनिन और एडिनीन के साथ यहाँ पर यूरासिल से जूड़ा रहता है जबकि डी एने में एडिनीन जो है थाइमीन के साथ जूड़े रहता है अब चलिए उसके नीचे next arrow structure बना लिजिएगा कि एक कड़ी होता है फिर लिखेगा RNA के मुख्यता तीन परकार है एरो देकर लिखेंगे RNA के मुख्यता तीन परकार है पहला दूसरा तीसरा याद रखेगा RNA के कितने परकार तीन परकार एक का नाम है MRNA MRNA का मतलब हुआ messenger A-M-E-S-A-N-G-E-R messenger RNA ध्याम देजएगा एम फुर क्या हुआ messenger messenger का मतलब message पहुँचाने वाला और ribos nucleic acid ठीक है यानि कि RNA के कई परकार है लेकिन पहला क्या है MRNA एम का मतलब messenger ribonucleic acid यानि कि messenger RNA दूसरा का नाम है TRNA ठीक है अब T का मतलब क्या है T का मतलब हुआ transfer RNA transfer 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 करने वाला transfer का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह को transfer वेजने वाला तो दूसरा RNA का नाम है TRNA मतलब transfer RNA और तिसरा का नाम है R RNA R छोटा पर लिखना है फिर बड़ा लिखना है R RNA इस R का मतलब होता है ribosomal nucleic ribos nucleic acid R मतलब ribosomal इसका कुछ अलग यूज है जब आप अलग specialist आफ biology को पढ़ेंगे तब पता चलेगा इसके भी कई top इसके भी अंतरगत बहुत सारे चीजों को सीखना पढ़ता है लेकिन हम लोगों को chemistry में बस इतना ही पढ़ना है कि RNA का structure कैसा होता है उसके अंदर जो बंधन भूते हैं या वस्म होते हैं वो किस-किस से जुड़े हुए होता है और ये कितने परकार के होता है ठीक है ये था DRNA की सनरचना अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे टॉपिक बनाएंगे DNA DNA Finger printing का उपयोग Finger printing का उपयोग आपको पता होना चाहिए कि DNA finger printing का आप नाम सुने होंगे कि DNA test ठीक है जिसको हम लोग आम भाशा में DNA fingerprint के नाम से भी जानते है तो DNA finger printing का उपयोग कैसे करते हैं और कहां कहां किया जाता है तो इसको हम लोग first arrow देकर लिखेंगे first arrow देकर लिखा जाए DNA finger printing के उपयोग में first arrow देकर लिखेंगे DNA finger printing का उपयोग DNA finger printing का उपयोग बी एन ए फिंगर प्रिंटिंग का उपयोग निमन लिखित है निमन लिखित है पहला लिखेंगे फरस्ट नयाईक परियोगशाला में नयाईक परियोगशाला में अपराधियों की पहस्चान करने में पहला क्या लिखेंगे नयाईक परियोगशाला में यानि कि जहाँ पर कोर्ट होता है वहाँ पर एक लेबोरेटरी होती है वहाँ पर DNA टेस्ट के लिए तो वहाँ पराधियों को पहस्चान करने में अपरादियों को पकड़ने के लिए उच्किया जाता है दूसर लिखेंगे किसी ब्यक्ति की पॉत्रिक पहस्चान में किसी ब्यक्ति के पॉत्रिक या पैत्रिक कुछ भी बोल लिख सकता है पहस्चान में तो अब पैत्रिक या पॉत्रिक का मतलब होता है किसके इनके दादा जी कौन है या मतलब उसके पैत्रिक यानि कि पुरे उसके खांदान का DNA टेस्ट किया जाता है कि यह आफिके कुल का है या फिर किसी दूसरे वन्स का है ना तो इसके लिए आपको DNA इसके ने fingerprinting का उफ्योग यहाँ पर किया जाता है अब तीसरा यूज लिखेंगे तीसरा किसी दुरगटना में मृत को के सव को यानि कि जो लास होता है उसको उनके माता पिता के DNA से मेल करके पहचान करने में तो याद रखिएगा तीसरा जो लिखे हमान लिए कि किसी दुरगटना वे किसी व्यक्ति का मौत हो जाती है और फिर वहाँ पर पताने चलता है कि ये किसका लास है किसका है तो इसके लिए उसके जहाँ पर एड्रेश होते हैं उसके माता पिता को पहचानने के लिए उसका DNA टेस्ट किया जाता है कि जो व्यक्ति का मौत हुआ है उसका DNA और उसके माता पिता के DNA का सेम है या नहीं जयव अन्नो ये चैप्टर का नाम था जयव अन्नो जो कि एक कैमेस्ट्री का छटा चैप्टर था जो एक बायो किसे रिलेटेड था जयव का नाम ही मिल रहा होगा जयव जयव का मतलब बायोलोजी बायो है ना वहाँ पे हम लोग भी इसके बारे में अध्यान करने को मिलता ह लेकिन यहां पर हम लोग chemistry के according बहुत सारे फिर भी बायो के parts को पढ़ लिए तो जैव अन्नू chapter हम लोगों का खतम हो गया तो कुल मिला कर देखा जाए यह last topic था और total carbonic रसायन में total organic chemistry में total 8 chapter हैं जिसको हम लोग 6 chapter को पूरी तरीके से पढ़ा है अब दो और chapter बच गया है तो अगले दिन से हम 7 number chapter स्टार्ट करेंगे कार्बनिक रसान का जिसका नाम है दोस्तों बहुलक ठीक है इसको इंगलीश में बोलते हैं पॉलीमर पॉलीमर तो इस पॉलीमर चैप्टर यानि कि बहुलक से भी important questions आते हैं तो आप बहुलक चैप्टर को हम लोग next day में एक नए energy के साथ new day में तो आज के लिए दोस्त इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद